नवस्कार दोस्तों मेरा नाम विशाल और आप देख रहे हैं TechHouse लास्ट कुछ टाइम से जो है स्मार्टफोन एक्सप्लोड की जो न्यूज है वो काफी सुनने में आ रही है लास्ट टाइम ही जो है नोड वन प्लस टू फाइब जी जो स्मार्टफोन है वो एक्सप्लोड हो चुका है उससे पहले सैमसाइंग, रैडमी के और भी कई सारे जो स्मार्टफोन है वो एक्सप्लोड हो चुके हैं तो ऐसे में सवाल यह आता है कि यार इतनी बढ़िया जो टेकनोलोजी के इतनी बड़े टेकनोलोजी के स्मार्ट सफोन आ रहे हैं इनके अंदर अभी भी जो स्मार्ट सफोन है वो एक्सप्लोड क्यों होते हैं आज की वीडियो में मैं आपको जो है कुछ तरीके बताने वाला हूँ जिनका यूज़ करके आप जो है बस सकते हैं स्मार्ट फोन एक्सप्लोजन से इन में से बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जो आप आप जो है आलडी कर रहे होंगे कुछ और ट्रिक्स का यूज करके आप जो है इस तरह की चीजों से बड़ी ही आसानी से बस सकते हैं तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहली चीज है अब वोई डिर्मियों का टाइम है तो ऐसे में डिरेक्ली जो स्मार्ट फोन है कई बार यूजर जो है बाहर धूप में रख देता है इससे होता क्या है कि डिरेक्ली जब सनलाइट फोन के लाइक स्पेस लिए अगर बैक पैनल जो अथेंटिक चार्जर यूजर नहीं करते हैं यानि कि किसी भी स्मार्ट फोन के साथ जो जैन्वन असेसरी जाई होती है जो भी चार्जर वगर होते हैं वो यूजर नहीं करते हैं कोई थर्ड पार्ट का यूजर करते हैं यह कई बार क्या होता कि फोरेजंब यह स्मार् smartphone हम ऐसा यूज कर रहे होते हैं जो कहीं ने कहीं से डामेज होता है तो ऐसे में जो है वहां पे भी जो है phone explode होने का खत्रा जो है काफी है तक बढ़ जाता है next point जो ऐसा है कि कंपनियां बोलते हैं कि यार अपने जो mobile phone है उसको कितने भी आवर चार्ज लगा के रखो कोई भी problem नहीं है पहले क्या होता था कि जितने भी laptop या smartphone साते थे उनको जैसे हंडर परसेंट चार्ज हो उनके बाद हमें जो है चार्जर से हटा देना होता था अधरवाइस जो है वो हो जाते थे लेकिन रिशेंट कंप्लीज बोलती हैं कि हमने जो है ऐसी टेक्नोलोजी डवलप कर ली है अब कितने भी आवर इसको चार्ज लगा यह ओटो कट हो जाता है लेकिन आज भी ऐसे बहुत सारी कि यूजर क्या है कि अब करते रहते हैं पर उनका स्म लिएजा is कहीन करता है और यूजड़े होती है तो वो भी आप जो है किल कर सकते हैं क्योंकि वो भी काफी बैटरी यूज कर रही होंगी और उनसे भी फॉन हीट हो जाता है अगला जो पॉइंट है वो बहुत ज्यादे कई बार का आपने देखा होगा कि किसी के पास दो स्मार्टफोन है और वो दोनों स्मार्टफोन कहीं अगर रख रहे हैं तो एक दूसरी को पर रख रहे हैं या जेब में रखे हुए हैं तो दोनों स्मार्टफोन एक साथ रखते हैं उससे भी क्या होता है कि दोनों की जो जगहें पर या थोड़ी जो है ऐसी जगहें पर रखना होगा जहां पर बैटरी का टेंप्रेचर बड़े नहीं हमने जो है आलमोस्ट कई सारे पॉइंट इनके अंदर इंक्लूड कर दी हैं जिन से स्मार्टफॉन एक्सप्रोजन से बचा जा सकता है अगर आपको यह अगर कोई ऐसे पॉइंट पता है तो वह आप हमें कोमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए टैक और चैनल को आप